इसका एंसर है जो solids है उनका definite volume इसलिए होता है क्योंकि जो solid के molecules होते हैं वो बहुत जादे closely packed होते हैं और उनका position जोता है वो fix होता है जिसके कारण जो solid के molecules होते हैं वो movements नहीं कर पाते हैं लेकिन वो vibration कर सकते हैं लेकिन जो उनका vibration होता है वो negligible के बराबर होता है means वो बहुत ही कम होता है इसलिए उनके vibration का कोई भी effect नहीं हमें देखने को मिलता है जो solid के molecules है वो बहुत जादे पास होते हैं उनका position fix होता है जिसके कारण वो vibration कर सकते हैं लेकिन movement नहीं दिखा पाते हैं जिसके कारण उनका जो volume है वो definite होता है जाँ झाल